Hi guys, welcome back. So boss day two है आज दो ऐसी फिल्मों का जो कल रिलीज हुई थी। इन दोनों का बॉक्स ऑफिस पर क्या हाल चल रहा है, यानी कि योद्धा और बस्तर, दोनों का ही बॉक्स ऑफिस पर आज क्या हाल चल रहा है, कलेक्शन कितनी हो चुकी है टोटल, सब कुछ बताती हूँ आपको इस वीडियो में। वीडियो के अंत तक जरूर देखो, चैनल को कर लो सब्सक्राइब। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे योद्धा के बारे में कि इस फिल्म का टोटल कलेक्शन कितना रहा। देखो कल का तो मैंने आपको बताया ही था, डे वन, डे वन का कलेक्शन जो था वो इस फिल्म का 4.25 करोड़ का आ रहा था, लेकिन अभी और अपडेट हुआ है 4.1 करोड़ का इस वक्त में नजर आ रहा है। लेकिन आज क्या कुछ चल रहा है, देखो आज कल से बेहतर है कहानी, कल से बेहतर है, और कितनी आगे बेहतर है, कितनी जाने वाली है वो मैं आपको बताती हूँ। मॉर्निंग शोज 9.8% की ऑक्यूपेंसी रही, आफ्टरनून 16.6%, इवनिंग 20%। यहाँ तक कहानी ठीक है। मुझे लगता है नाइट ऑक्यूपेंसी कहीं ना कहीं बढ़कर 24 से 25% तक जा सकती है। यही देखो दो दिन है इस फिल्म के लिए जिसमें ये अपनी कलेक्शन को एक अच्छे मोमेंटम पर ला सकती है। नहीं तो फिर वीकडेज जब स्टार्ट हो जाएंगे ना, फिर बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। वीकडेज में तो वैसे ही ड्रॉप लेती हैं फिल्में, और योद्धा का वैसे ही नंबर काफी लो पर चल रहा था। तो अगर हम बात करें शो काउंट्स की, बहुत सारे शो काउंट्स हैं। मुंबई 571 शोज हैं, दिल्ली एनसीआर 705 शोज हैं, शैतान से ज्यादा शोज हैं योद्धा के पास। पुणे हंड्रेड, वन नाइनटी नाइन शोज हैं, 200 शोज कह लो। बैंगलोर में 200 शोज हैं, हैदराबाद में 146 शोज हैं, बहुत बढ़िया शो काउंट्स हैं। और अभी तक 7 बजे तक की रिपोर्ट जो है उसके हिसाब से 3.78 करोड़ का इस वक्त का कलेक्शन हो चुका है, जो कि कल के कलेक्शन से ज्यादा होने वाला है, 100% गारंटीड। कितना होगा, मुझे लगता है आज का जो कलेक्शन है योद्धा का वो 5.5 से 6 करोड़ तक हो सकता है, लेकिन फिलहाल का जो टोटल इंडिया कलेक्शन है वो आ रहा है 7.88 करोड़। ठीक है, ये तो रही बात योद्धा की। अभी साथ में बात करते हैं बस्तर की भी, जो अगेन एक ऐसी कहानी, एक ऐसी स्टोरी जिसको किसी किसी सिटी में बैन कर दिया गया है। जी हाँ, बस्तर को कहीं कहीं पर बैन कर दिया गया है, लेकिन फिर भी फिल्म कहीं कहीं पर रन भी कर रही है। लेकिन इन दोनों का बॉक्स ऑफिस पे, जैसे मैं कह रही हूँ, इस योद्धा के बाद बस्तर का क्या कुछ चल रहा है, काफी कम शोज हैं। दिल्ली एनसीआर, मुंबई जैसे बड़े शहरों में तो आपको शोज मिल जाएंगे, लेकिन हो सकता है आपको, अगर आप इंटीरियर में रहते हो, अगर आप देखना चाहते हो फिल्म, आपको ये फिल्म के शोज नजर नहीं आएंगे, जिसके चलते इसकी कलेक्शंस को बहुत ज्यादा फर्क पड़ रहा है। तो इस वक्त पे कलेक्शन कितनी है, डे वन पे 40 लैक्स का कलेक्शन था और डे नंबर 2 पर अभी तक 41 लैक्स हो चुका है। मुझे लगता है आज ये शायद 60 लाख के आसपास तक की कलेक्शन कर लेगी, और अगर वो हो जाता है तो टोटल दो दिनों की कलेक्शन 1 करोड़ के आसपास की होने वाली है। ये थोड़ा सा शॉकिंग हो जाता है क्योंकि, अम, हम अगर बात कर, जब बात करते हैं अदा शर्मा की फिल्मों की या फिर ऐसी फिल्मों की जो थोड़ा सा, अ, you know हटके टॉपिक पे होती है या थोड़े कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स पे होती हैं, तो द केरला स्टोरी थी, कश्मीर फाइल्स थी, इन्हीं फिल्मों को you know propaganda movies भी जिनको बोलते हैं, तो ये जो फिल्में हैं इनको वो एक्चुअल में शुरू में वो नंबर्स नहीं मिलते, लेकिन वो धीरे धीरे अपनी जगह बना लेती हैं, फाइंड आउट कर लेती हैं अपनी जगह। विथ बस्तर मुझे वो, अम, जो कहते हैं ना, मतलब, अ, उस चीज की भी उम्मीद काफी कम लग रही है, क्योंकि बहुत ही कम शोज हैं इसके, और जैसे मैं कह रही हूँ बहुत सी जगहों पर ये बैन हो चुकी है। तो ये कैसे अपने कलेक्शंस को आगे लेके जाएगी। इसका बजट 45 करोड़ के आसपास का है, काफी हाई बजट फिल्म है उस हिसाब से। अ, केरला स्टोरी से अगर कंपैरिजन किया जाए तो वहां पर 15-16 करोड़ का बजट था और फिल्म बहुत आगे तक पहुंच गई थी। भाई 280 करोड़ का तो मुझे ही याद है कि काफी, काफी बड़ा नंबर कर लिया था। और मैंने काफी, मेरे ख्याल से लास्ट डे तक 50 दिनों तक चली होगी, तो मैंने 50 दिनों तक इस फिल्म को कवर किया था। यहाँ पे मुझे बस्तर को लेकर डर जरूर लग रहा है क्योंकि ये फिल्म ज्यादा दिन ऐसे चलेगी तो ज्यादा दिन सस्टेन नहीं कर पाएगी। शो काउंट्स की अगर बात की जाए तो जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि मुंबई जैसे शहर में ओनली 172 शोज हैं, दिल्ली जैसे शहर में 212 शोज हैं, और वो भी इसके अलावा कोई ऐसी सिटी नहीं है जहाँ पे 100 से अबव शोज मुझे दिखाई दे रहे हैं। So now only time will tell कि क्या होगा बस्तर के साथ, लेकिन फिलहाल तो सिनेरियो मैंने आपको बता दिया है कि वही 1 करोड़ आज होगा इंडिया नेट में। तो आपको क्या लगता है दोनों की कलेक्शन सुनने के बाद आपकी क्या राय है? Let me know in the comment section. बाकी if you like this video, give it a thumbs up, don't forget to share it and don't forget to subscribe to my channel, which is called StorifyingShit.